दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है सचिन देव और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है दूध के बारे में। अब पानी, दूध, ये कैसी वीडियो मैं आपके सामने ला रहा हूँ। पिछली वीडियो मैंने बनाई थी पानी के बारे में, आप जो लोग नहीं देख पाए थे वो डिस्क्रिप्शन में पड़ी होगी, नहीं होगी तो मेरे चैनल में जा कर के प्लेलिस्ट में आप मेडिकल वाली प्लेलिस्ट है उसमें जाकर आप उसे सर्च कर सकते हैं। अभी हाल फिलहाल में ही मैंने वो वीडियो डाली है। तो दोस्तों आज की वीडियो है दूध के बारे में। दूध कितना पीना चाहिए, क्या उसका टाइम होना चाहिए। जैसे मैंने पानी वाली वीडियो के बारे में बताया था कि कुछ लोग सोचते हैं ज़्यादा दूध पी लेंगे सेहत बन जाएगी, ठीक है ना, और कसरत करके आते हैं, जिम करके आते हैं, वर्कआउट करके आते हैं, सोचते हैं कि यार खूब सारा दूध पी लेंगे तो सेहत बन जाएगी। तो इसमें भी थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। यहाँ पर आपको समझना होगा कि कोई भी चीज़, देखिए अति हर चीज़ की बुरी होती है, ठीक है ना, अति सुंदर हो, ठीक है ना, अति ताकतवर हो, अति बलशाली जिसे बोलते हैं, तो ऐसी कंडीशन हानिकारक होती है। अति हर चीज़ की बुरी बनाई गई है दोस्तों, तो अति ना करें, लिमिट में ही उस चीज़ को लें जो जिस चीज़ को जिस तरह से बताया गया है। तो दूध पीने का सही तरीका क्या है, क्या क्वांटिटी होनी चाहिए, क्या उसके साथ खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। कभी-कभी कुछ कारणों में ऐसा बताया गया है कि किसी चीज़ को हमने खा लिया तो उसके बाद दूध नहीं पीना चाहिए, या फिर दूध पीने के बाद कोई चीज़ नहीं खानी चाहिए। इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये हमारे शरीर पे नकारात्मक प्रभाव डालते हैं। अब कहते हैं यार हम तो सब कुछ खाते हैं, हमें तो कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है। मेरे भाई शराब पीने वाला भी यही कहता है कि मैं शराब पीता हूँ और मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन एक साथ ही लीवर ठप हो जाता है उसका। तो आप भी समझें, ऐसे लोगों से दूर रहें जो बोले कह रहे कुछ भी खाओ पियो मौज लो, लेकिन उनकी ज़िंदगी भाई ज़्यादा दिन की नहीं होती है, फिर वो उनका शरीर ढलने लगता है। ऐसा जीना भी क्या जीना जब आप स्वस्थ ही ना हो, ठीक है। हर आदमी स्वस्थ रहना चाहता है। मेरी भी यही कामना है कि आप स्वस्थ रहें, इसीलिए आपके लिए वीडियो लाता हूं मैं। तो इस वीडियो के माध्यम से अगर कुछ लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं, कैसे दूध पीना है कैसे नहीं पीना है, तो वो भी मैं समझूंगा कि मेरी ये वीडियो आ, मैं किसी के काम आई और अपने आप को मैं एक भाग्यशाली समझूंगा इस चीज़ के लिए भी। तो आप थोड़ा ध्यान रखें कैसे उस चीज़ को लेना है कैसे नहीं, और बाकी मैं आपको इस वीडियो में बता ही देता हूँ। तो आइए चलते हैं अपनी इस वीडियो की तरफ।
दोस्तों, दूध एकमात्र ऐसी चीज़ है जो अकेले ही संपूर्ण आहार के बराबर होता है और यही वजह है कि पैदाइशी बच्चों को जो चीज़ सबसे पहले आहार के रूप में दी जाती है वो दूध ही होता है। क्योंकि अगर आप दूध के गुण को ठीक से देखेंगे तो ये किसी अमृत से कम नहीं होता। लेकिन अच्छी से अच्छी चीज़ का इस्तेमाल अगर गलत तरीके से करते हैं तो उसका हमें फायदा होने के बजाय नुकसान हो जाता है। दूध एक एनिमल प्रोडक्ट होता है जो कि हमें किसी जीवित प्राणी से मिलता है और हर वो चीज़ जो हमें जीवित प्राणी से मिलती है उसमें केमिकल रिएक्शन करने की टेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से दूध का गलत मात्रा में और गलत तरीके से इस्तेमाल करने से अपचन, खट्टी डकारें, गैस, कब्ज, सीने में जलन और यहाँ तक कि स्किन एलर्जी जैसी प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। इसलिए दूध की सही मात्रा, इसे पीने का सही समय और दूध को किन किन चीज़ों के साथ मिलाकर पीने से क्या क्या फायदे और क्या क्या नुकसान होते हैं, इस बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा कितना दूध पिया जा सकता है, दूध पीने का सही समय क्या है, वजन बढ़ाने और वजन घटाने वाले लोगों को दूध का इस्तेमाल कब और किस तरह करना चाहिए, दूध कैसा होना चाहिए यानी गर्म या ठंडा, भैंस का या गाय का होना चाहिए, दूध का इस्तेमाल किन किन लोगों को करना चाहिए और किन्हें नहीं करना चाहिए, और दूध को किन किन चीज़ों के साथ मिलाकर खाने से क्या क्या फ़ायदे और क्या क्या नुकसान होते हैं, खासकर दूध केले के साथ और दूध को अंडे के साथ खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। शुरू करते हैं कि एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा कितना दूध पिया जा सकता है। उसके लिए हमें पहले ये जानना होगा कि दूध में क्या क्या होता है और ये कौन कौन सी प्रॉब्लम में फ़ायदा पहुंचाता है। दोस्तों, दूध पोषक तत्वों से भरपूर होता है, इसलिए इसका सही तरीके से और सही समय पर इस्तेमाल करने से पाचन क्रिया को ठीक करता है, दिमागी ताकत को बढ़ाने के अलावा वजन का न बढ़ना, हड्डियों की कमजोरी, कब्ज, रातों को नींद न आना जैसी समस्याओं में फायदा पहुंचाने के साथ साथ त्वचा, बाल और सेक्सुअल हेल्थ को भी काफ़ी हद तक इम्प्रूव करने में मदद करता है। दूध में कैल्शियम, प्रोटीन और विटामिन डी की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है।
200 मिलीलीटर दूध में लगभग दो सौ सत्तावन मिलीग्राम कैल्शियम होता है।
और हमारे शरीर को एक दिन में 1000 मिलीग्राम से लेकर 1200 मिलीग्राम कैल्शियम की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो डेली एक से दो गिलास दूध का सेवन करना काफ़ी हो जाता है, क्योंकि बाकी के कैल्शियम और विटामिन डी हमें दूसरे खाने से भी मिल जाते हैं। लेकिन अगर आप जिम या कोई ज़्यादा मेहनत वाला काम करते हैं तो दूध की थोड़ी मात्रा बढ़ाई जा सकती है। दूध पीने का सही समय क्या है? वैसे तो दूध का इस्तेमाल कभी भी किया जा सकता है, लेकिन रात के समय में दूध का सेवन करना सबसे ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है, क्योंकि दूध में ट्रिप्टोफेन नाम का एमिनो एसिड पाया जाता है, जो दिमाग को शांत करके अच्छी नींद दिलाने में बहुत मदद करता है और सुबह खुलकर पेट भी साफ होता है। कुछ लोग सुबह खाली पेट दूध का इस्तेमाल करने में कंफ्यूज रहते हैं। वैसे सुबह खाली पेट भी दूध का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन जिन लोगों को लैक्टोज से एलर्जी है और अक्सर कब्ज, अपचन और गैस की समस्या रहती है तो उन्हें दूध खाली पेट बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि दूध पचने में थोड़ा हैवी होता है और खाली पेट इसके सेवन से हमारे पाचन तंत्र को बहुत मेहनत करनी पड़ती है। दूध कैसा पीना चाहिए, गर्म या ठंडा, गाय का या भैंस का? दोस्तों, दूध हमेशा हल्का गर्म यानी गुनगुना ही पीना चाहिए, क्योंकि दूध वैसे भी पचने में थोड़ा हेवी होता है। लेकिन जब हम ठंडा दूध या फ्रिज में रखा दूध पी लेते हैं तो वह और ज़्यादा हेवी हो जाता है और यह हमारे पेट में जाकर ठीक से पच नहीं पाता, और जिसकी वजह से दूध में मौजूद पोषक तत्वों का पूरा फायदा हमारे शरीर को मिल ही नहीं पाता। अब बात करते हैं कि दूध गाय का होना चाहिए या भैंस का। दोस्तों, दोनों ही दूध में कैल्शियम काफी मात्रा में पाया जाता है, लेकिन भैंस के दूध में गाय के दूध के मुकाबले फैट और कैलोरीज दोनों ही ज्यादा होते हैं। इसलिए जो लोग वजन बढ़ाना चाहते हैं उन्हें भैंस के दूध का ही इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी तरफ गाय के दूध में फैट की मात्रा कम होती है, इसलिए पचने में भी हल्का होता है। सेहत और ताकत के नजरिए से भी दूध काफ़ी हेल्दी होता है, इसलिए जो लोग वजन बढ़ाना नहीं चाहते या वजन घटाना चाहते हैं तो उन्हें गाय के दूध का ही सेवन करना चाहिए। दूध किन किन चीज़ों के साथ और कब कब पीना चाहिए और कब कब नहीं पीना चाहिए, जैसे कि दूध केले के साथ, दूध अंडे के साथ और दूध चीनी के साथ पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि दूध हमें जीवित प्राणी से मिलता है, इसलिए इसमें हार्मोन्स, एंजाइम और एमिनो एसिड की मात्रा अधिक होती है, इसलिए ज़्यादातर खाने के साथ केमिकल रिएक्शन भी जल्दी करने लगता है, जिससे कि दूध ठीक से पच नहीं पाता और दूध से मिलने वाले फायदे भी जीरो हो जाते हैं। इसलिए दूध पीने में हमारे द्वारा की गई छोटी से छोटी गलती भी दूध से मिलने वाले फायदे को नुकसान में बदल सकता है। पहले हम बात करते हैं कि दूध कब कब नहीं पीना चाहिए। खाना खाने के बाद अक्सर देखा गया है कि लोग रात का खाना खाने के तुरंत बाद दूध पी लेते हैं। पोषक तत्वों के नजरिए से दूध अपने आप में ही एक वक्त के खाने के बराबर होता है और अगर हम खाना खाने के तुरंत बाद दूध पी लेते हैं तो इसका मतलब होता है कि एक टाइम में दो वक्त का खाना खा लेना, जिससे भारीपन महसूस होने लगता है और साथ ही साथ एसिडिटी, पेट फूलना और अपचन जैसी समस्या शुरू होने लगती है। इसलिए दूध का इस्तेमाल हमेशा खाना खाने के कम से कम दो घंटे बाद और सोने से आधे घंटे पहले ही करना चाहिए। नंबर दो, खट्टे फल, जंक फूड या ज़्यादा नमकीन और चटपटी चीज़ों के साथ। दोस्तों, खट्टे फल, नींबू, संतरे और ज़्यादा नमकीन चीज़ें जैसे कि मिक्सचर, अचार और जंक फूड जैसी चीज़ों के साथ दूध का मेल बिल्कुल भी नहीं बनता, जिसकी वजह से दूध के साथ या दूध के पीने से पहले या बाद में इन चीज़ों का सेवन कर लिया जाए तो ये हमारे पेट में जाकर मिलने के बाद पाचन क्रिया को बहुत धीमा कर देता है, जिससे अपचन, भारीपन, गैस, ब्लोटिंग, खट्टी डकारें, कमजोरी और पेट दर्द जैसी समस्या शुरू हो जाती है। इसलिए दूध के साथ पहले या बाद में खट्टे फल, नमकीन और ज़्यादा चटपटी चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। कुछ लोग दूध का इस्तेमाल सेब या केले के साथ शेक बनाकर करते हैं। अगर आपको पाचन की समस्या नहीं होती तो दूध के साथ सेब या केले का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन अगर आयुर्वेद की माने तो दूध अपने आप में थोड़ा हेवी होता है, जिसे पचने में लगभग 90 मिनट का समय लगता है। और जब हम दूध को किसी फल के साथ मिक्स कर देते हैं तो ये और भी ज़्यादा हेवी हो जाता है, जिसे पचाने के लिए हमारे पाचन तंत्र को बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और हम एक गलती और करते हैं कि शेक बनाने में हम ठंडे दूध का इस्तेमाल करते हैं और साथ ही साथ हम इसमें चीनी भी मिक्स कर देते हैं, जो कि किसी भी तरह एक सही ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं है। दूध का ठंडा होना दूध को और भी ज़्यादा हेवी बना देता है और दूध में चीनी मिलाने से ये दूध के पोषक तत्वों को काफी हद तक नष्ट कर देता है। दूध में खुद लैक्टोस नाम का नेचुरल शुगर होता है जो दूध को मीठा बनाता है, लेकिन अगर आप दूध को अलग से मीठा करना चाहते हैं तो चीनी के जगह शहद, मिश्री, देसी खंड या फिर जेगरी पाउडर का इस्तेमाल किया जा सकता है। दूध और दूसरे खाने के बीच दो से तीन घंटे का अंतराल और दूध और मीठे फल के बीच कम से कम आधे घंटे का अंतराल ज़रूर रखना चाहिए। नंबर तीन, दूध नॉनवेज के साथ यानी गोश्त, मछली और अंडे के साथ।
कहा जाता है कि दूध के साथ पहले या बाद में मछली का सेवन कर लिया जाए तो स्किन पे सफ़ेद धब्बे यानी ल्यूकोडर्मा जैसी बीमारी हो जाती है। हालांकि ये अभी तक साइंटिफिकली पूरी तरह से प्रूव नहीं है, लेकिन फिर भी इसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि स्किन पे सफ़ेद धब्बे होने के एग्जैक्ट कारण भी साइंटिफिकली अभी तक पूरी तरह प्रूव नहीं है। और हमारे बड़े बुजुर्ग भी दूध के साथ मछली खाने से हमेशा ही मना करते हैं। यह और बात है कि हम में से अक्सर लोग उनकी बातों को नॉनसेंस समझते हैं, क्योंकि वो हमें किसी भी बात की वजह ठीक से एक्सप्लेन नहीं कर पाते। लेकिन अगर आप डीप में जाकर सोचें तो उनकी ज़्यादातर बातें हमारी ज़िंदगी की सच्चाई से रिलेट करती हैं। इसलिए बेहतर यही है कि दूध और मछली का इस्तेमाल साथ में ना किया जाए, और अगर खाना ही है तो इन दोनों के बीच कम से कम दो से तीन घंटे का अंतराल ज़रूर रखा जाए। अगर आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम नहीं होती तो गोश्त या अंडे के साथ दूध का इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन यहाँ भी ध्यान देने वाली बात यह है कि मांस और दूध इन दोनों में ही प्रोटीन बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिससे यह पाचन क्रिया को धीमा कर देता है और इसे डाइजेस्ट होने में काफ़ी समय लगता है। इसलिए नॉनवेज के साथ दूध का सेवन करना एक अच्छा ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं है। और अगर आप खाने में बैंगन या कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो ये भी दूध के गुण के विरुद्ध होता है। इसलिए दूध नॉनवेज और दूसरे खाने के बीच कम से कम दो से तीन घंटे का अंतराल जरूर रखना चाहिए। नंबर चार, दूध दही के साथ। दोस्तों, दही में लैक्टोबैसिलस नाम का बैक्टीरिया होता है जो कि दूध को दही में जमाता है, और जब हम दही और दूध का एक साथ सेवन कर लेते हैं तो दूध के दही जमने की प्रक्रिया हमारे पेट में ही शुरू हो जाती है, जिससे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी तरह कंफ्यूज हो जाता है और पाचन क्रिया में समस्या आ जाती है। इसलिए दूध के साथ दही का भी सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। किसे दूध नहीं पीना चाहिए? दोस्तों, जिन लोगों के शरीर पे कोई बड़ा जख्म है या हाल ही में सर्जरी हुई हो, उन्हें दूध का इस्तेमाल कुछ दिनों के लिए बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि दूध के लगातार इस्तेमाल करते रहने से जख्म सूख नहीं पाते हैं और हमें इस समस्या का लगातार सामना करना पड़ता है। और जिन लोगों को लैक्टोज से एलर्जी है या जिन्हें हमेशा चेहरे पर एक्नी और पिंपल्स की प्रॉब्लम रहती है, उन्हें भी दूध कम मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए और बॉडी का रिस्पॉन्स देखते हुए धीरे-धीरे उनकी मात्रा बढ़ाना चाहिए। तो दोस्तों, ये मेरी एक छोटी सी कोशिश थी आप लोगों तक सही जानकारी पहुंचाने की, और अगर आपको ये मेरी कोशिश पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।